hello guys, आज हम बात करने वाले हैं चार ऐसे डिसीज़ेस के बारे में जिनकी वैक्सीन अभी तक नहीं बन पाई है। उनको सिर्फ और सिर्फ देखा गया है और उनसे डेथ हो चुकी है, लेकिन अभी तक कोई भी साइंटिस्ट उनकी वैक्सीन्स नहीं जनरेट कर पाया है। चलिए हम लोग लोग देखते हैं चार ऐसी डिसीज़ कौन कौन सी हैं। स्टार्ट करते हैं। हमारी आज की पहली डिसीज़ है एड्स। एड्स का नाम आप सभी ने सुना होगा। एड्स का फुल नेम होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। ये डिसीज़ किसके थ्रू होती है? virus के थ्रू होती है। और इसके virus का नेम क्या है? इसके virus का नेम है H I V. H I V का full form human immuno deficiency virus. ये कब से स्टार्ट हुआ था? तो एड्स जो डिसीज़ है वो सेवनटीन सेंचुरी से स्टार्ट हुई थी, ठीक है, और अभी तक इसकी कोई भी वैक्सीन नहीं बनी है। अब तक इससे कितनी डेथ हो चुकी है? 3.2 करोड़ डेथ हो चुकी है एड्स से। तो आई होप एड्स आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और वैसे भी एड्स आप लोगों ने कभी ना कभी पढ़ा ही होगा, ठीक है। तो एड्स ऐसी डिसीज़ है जिसकी वैक्सीन अभी तक नहीं बन पाई है। चलिए हम अब आते हैं नेक्स्ट डिसीज़ में। नेक्स्ट हमारी डिसीज़ है सार्स। सार्स क्या है? पहले हम लोग इसका फुल फॉर्म समझ लेते हैं सार्स का। तो सार्स का फुल नेम है सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है। इसको, इसके बारे में कब पता चला था? इसके बारे में 2003 में पता चला था। 2003 में 26 कंट्री में ये था। इसमें हो क्या रहा था? इसमें जो पेशेंट है उसको सांस लेने में डिफ़िकल्टीज आ रही थी, मीन्स डिफ़िकल्ट टू ब्रीथ हो गया, ठीक है। इससे कितने लोग इन्फेक्टेड थे? 8400 लोग इन्फेक्टेड हो चुके हैं और 916 डेथ हो चुकी है सार्स से। सार्स भी एक ऐसी डिसीज़ है जिसकी अभी तक कोई भी वैक्सीन नहीं बन पाई है। चलिए हम लोग चलते हैं अपनी थर्ड डिसीज़ में। थर्ड डिसीज़ है हमारी मर्स। देखिए जो मर्स है वो भी सार्स की तरह ही है। इसका फुल फॉर्म क्या है? मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। देखिए जितनी भी बीमारी अभी तक है मैंने तीन बताई है, तीनों ही रेस्पिरेशन से ही रिलेटेड है, ठीक है। क्योंकि रेस्पिरेशन से रिलेटेड है तो बहुत ही जल्दी इफेक्ट कर जाती है हमारी बॉडी पर, इसीलिए, और ये कई तरह की हो जाती हैं, तो इसलिए कोई वैक्सीन इसकी नहीं बन पा रही है अभी तक। तो मर्स का फुल नेम क्या हो गया? मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये भी virus corona virus की ही तरह है और इसके कब इसे पहली बार देखा गया था? 2012 में देखा गया था, 2012 में। फिर 2012 से लेकर 2019 तक 2494 लोग इन्फेक्टेड हो गए थे, मीन्स दो हज़ार चार सौ चौरानवे लोग इन्फेक्टेड हो गए, जिनमें से आठ सौ अट्ठावन लोगों की डेथ हो गई थी।
पहले सबसे पहले इसे कहाँ देखा गया? सबसे पहले मार्च को देखा गया सऊदी अरेबिया में, लेकिन उसके बाद ये 27 कंट्रीज़ में फैल चुका था। इसकी भी अभी तक कोई वैक्सीन साइंटिस्ट लोग नहीं बना पाए हैं। आते हैं अपनी फोर्थ डिसीज़ में। फोर्थ डिसीज़ है एवियन इन्फ्लुएंजा। एवियन इन्फ्लुएंजा को हम लोग और क्या कह सकते हैं? बर्ड फ्लू कह सकते हैं, जिसे हम बर्ड फ्लू के नाम से जानते हैं। ये कब था? ये in the last of nineteen century, nineteen century के लास्ट में इसे सबसे पहले देखा गया। ये फैलता किससे है? फीकस ऑफ बर्ड्स, जो बीन्स जो बर्ड्स होती हैं उनके में। फोर डिसीज है एवियन इन्फ्लुएंजा। एवियन इन्फ्लुएंजा को हम लोग और क्या कह सकते हैं? बर्ड फ्लू कह सकते हैं, जिसे हम बर्ड फ्लू के नाम से जानते हैं। ये कब था? ये in the last of nineteen century, nineteen century के लास्ट में इसे सबसे पहले देखा गया। ये फैलता किससे है? फीकस ऑफ बर्ड्स, जो बीन्स जो बर्ड्स होती हैं उनके फीकस से ये स्प्रेड होता है। 1997 में इसका नेम एच फाइव एन वन रखा गया और सबसे पहले इसे कहाँ देखा गया? हांगकांग में देखा गया था। उसके बाद अफ्रीका, एशिया और यूरोप के 50 कंट्रीज़ में इस ये पाया गया। 2013 से लेकर 2017 के बीच इसके मरीज़, इसके पेशेंट कितने हो गए थे? One one thousand five hundred sixty five cases पाए गए, जिनमें से 39% लोगों की डेथ हो गई थी। तो ये चार ऐसी डिसीज़ है जिनकी अभी तक कोई वैक्सीन नहीं है, बन पाई है। तो गाइज़ आप लोग कमेंट करके बताइए आप लोग को ये कैसा लगा और इसमें आपको कुछ नई नॉलेज मिली हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए एंड अल्लाह हाफिज़।